हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ आंवले और मिर्च के अचार की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने आधा किलो आंवले लिए हैं और इसे अच्छी तरीके से धो के कपड़े से पोंछ लिया है और 250 ग्राम हरी मिर्च ली है। हरी मिर्च को भी अच्छे से साफ़ करके और इसे पंखे के नीचे सुखा लिया था। अब गैस के ऊपर एक पैन रखेंगे। इसमें एक कप के जितना पानी ऐड करेंगे और पानी को गर्म होने देंगे। पानी गर्म होने के बाद सारे आंवले को इसके अंदर डाल देंगे और इसे कवर करके इसे 10 मिनट के लिए बॉयल होने देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे। अब जो हरी मिर्च है उसके डंठल को निकाल देंगे और इसमें बीच से चीरा लगा लेंगे। इसी तरीके से सारी हरी मिर्च को कट लगा लेना है। आज का जो हम अचार बना रहे हैं, इसे हम बिना धूप के बना रहे हैं और बहुत ही कम ऑयल और मसालों के साथ हम इस अचार को तैयार करेंगे। और ये इंस्टेंट अचार तैयार होगा मतलब बनने के तुरंत बाद ही आप इसे खा सकते हैं। मैंने सारे हरी मिर्च में कट लगा लिए हैं। आंवले भी बॉयल हो गए हैं। अब इसे निकाल कर एक साफ़ कपड़े के ऊपर रख देंगे, जिससे कि इसका जो एक्स्ट्रा पानी होगा वो कपड़ा सोख लेगा। अब आंवले को इस तरीके से हाथों में लेके और इसकी फाके अलग कर लेंगे। हमें किसी भी चाकू या नाइफ़ की ज़रूरत नहीं है। आंवले बॉयल होने के बाद या स्टीम भी कर सकते हैं आप, भी बहुत ही इजीली फाके अलग हो जाती हैं। मैंने सारे आंवले के फाके अलग कर लिए हैं और इसे अभी कपड़े के ऊपर ही रख दिया है। अब इसे पंखे के नीचे रख देंगे या फिर अगर धूप हो तो आप धूप में भी रख सकते हैं, जितनी देर में हम मसाला तैयार करेंगे। अब एक पैन के अंदर एक चम्मच काली सरसों, एक चम्मच पीली सरसों, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच काली मिर्च। अब इन सबको गैस के ऊपर रख के और इसे थोड़ी देर कुक करना है। हमें थोड़ी देर इन्हें ड्राई रोस्ट करना है, सिर्फ एक मिनट एक मिनट से ज़्यादा इसे कुक नहीं करेंगे। अब इसे ठंडा करेंगे। अब इसे एक मिक्सचर जार के अंदर डाल देंगे। उसी पैन में हम आधा कप ऑयल डालेंगे। सरसों के तेल का इस्तेमाल करें। ऑयल को अच्छे से गर्म करेंगे। अब मिक्सचर जार के अंदर एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच आमचूर, वन थर्ड स्पून हींग, एक चम्मच हल्दी, तीन चम्मच नमक। मैंने सारी चीज़ों के लिए एक ही स्पून का इस्तेमाल किया है। अब इसका पाउडर बना लेंगे। मसाला हमारा तैयार है। ऑयल भी अच्छे से गर्म हो गया है। गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और ऑयल को थोड़ा सा ठंडा करेंगे। ऑयल थोड़ा ठंडा हो गया है। अब जो हरी मिर्च थी उसे इसके अंदर डाल देंगे। मसालों को भी इसके अंदर डाल देंगे। अब आंवले भी इसके अंदर डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे एक स्पून या पलटे की हेल्प से।
मैंने कम ऑयल का इस्तेमाल किया है, अगर आपको चाहिए तो आप ज़्यादा ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने सिर्फ इतने ही ऑयल का इस्तेमाल किया है जिससे कि मसाले अच्छी तरीके से कोट हो जाए। अब मसाले, ऑयल, मिर्च और आंवला अच्छी तरीके से आपस में मिक्स हो गए हैं। अब इसे कवर करके आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। आधे घंटे के बाद इसे फिर से एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे किसी भी जार या बर्नी के अंदर डाल देंगे। हो सके तो आप इसे किसी कांच की बर्नी या कांच की जार के अंदर ही डालें। हमारे इंस्टेंट अचार बिल्कुल तैयार हैं। Thank you for watching.